तो दोस्तों आज 26 जुलाई 2023 मार्केट में आज थोड़ा सा रिकवरी हमें देखने को मिला, बट ज़्यादातर समय निफ्टी आज फ्लैट था और एट द एंड क्लोजिंग दिया 19,778 पॉइंट पे, करीब आधा परसेंट तेजी के साथ। खैर दोस्तों कल बाजार के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, सब कुछ हम डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले कुछ important latest update, global market का हालचाल, एफ आई डेज का डेटा, मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कल Market prediction. तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। तो शुरुआत करते हैं मार्केट का जो एनालिस्ट है उनके तरफ से क्या स्टेटमेंट दिया कल थर्सडे। वैसे ही दोस्तों कल एक्सपायरी है तो ऑब्वियसली मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल रहेगा, खास करके कल मंथली एक्सपायरी है, ठीक है, मार्केट तो बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल रहेगा। उसके साथ साथ आज रात में जो एफओएमसी मीटिंग का आउटकम भी कल कहीं ना कहीं इंडियन मार्केट में जरूर देखने को मिलेगा। खैर देखिए यहाँ पे इस टॉपिक को कवर किया है एचडीएफसी सिक्योरिटीज़ की तरफ से एक एनालिस्ट ने, उनके तरफ से यहाँ पे जो लेवल ऊपर की तरफ मेंशन किया 19,800, जहाँ पे आज भी हमने देखा बार बार ऊपर पहुंच गया था, बट वहाँ पे बार बार रेजिस्टेंस भी मिला था। लोअर साइड में जो सपोर्ट मेंशन किया कि 19,615 पॉइंट पे, जो कि आज हमने देखा कि लोअर साइड में जब मूव कर रहा था कुछ हद तक यहाँ पे सपोर्ट भी मिला। अब बात करेंगे एक कंपनी का शेयर जिसका नाम है केमिकल सेक्टर का एक बहुत शानदार मल्टी बैगर रिटर्न देने वाला share fine organic industry limited. कल दोस्तों ये शेयर के ऊपर आपका स्पेशल फोकस होना चाहिए क्योंकि कल मोस्ट प्रॉब्ली शेयर में क्रैश हो सकता है। क्यों? क्योंकि आज कंपनी का क्वार्टर वन का नंबर आउट हुआ मार्केट क्लोज हो जाने के बाद, और हर एक सेगमेंट दोस्तों बहुत ही खराब परफॉर्मेंस हुआ, मतलब खराब जिसे बोलते हैं, सीधी सी बात हर एक सेगमेंट पे ड्रॉप हुआ, मतलब एक भी सेगमेंट आप दिखा नहीं सकते कि कंपनी अच्छा परफॉर्म किया। देख लेना थोड़ा सा, देखिए लास्ट ईयर की बात करें जून 2022 में कंपनी का टोटल इनकम का नंबर था सात सौ अड़तालीस करोड़ रुपए, इस बार गिर के पाँच सौ सैंतालीस पे पहुंच चुका है। ना केवल ईयरली बल्कि क्वार्टरली भी गिरा, पाँच सौ सतानबे करोड़ से पाँच सौ सैंतालीस करोड़ पे पहुंच चुका है। अब देखिए कभी-कभी ऐसा होता है कि कंपनी का टोटल इनकम गिरा बट कंपनी का जो, अ, यहाँ पे मार्जिन जो है वो स्टेबल हो गया या इंक्रीज हो गया, बट यहाँ पे ऐसा भी नहीं हुआ। कंपनी का लास्ट ईयर यानी 2022 की जून क्वार्टर में कंपनी का टोटल मार्जिन था 29%, जो कि इस बार ड्रॉप होकर 26% हुआ। ना केवल ईयरली बल्कि क्वार्टरली भी ड्रॉप हुआ 34% और कहाँ पे 26%। आप कंपेयर कर सकते हो कितना ज़्यादा हमें गैप देखने को मिला मार्जिन के अंदर, और जिस वजह से बेसिकली आज कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है उसमें मैसिव डाउनफॉल हुआ, एक सौ साठ रुपये, सॉरी, एक सौ साठ करोड़ जो कि लास्ट ईयर कंपनी का नेट प्रॉफिट आया था, इस बार सीधा सीधा गिर के 100 करोड़ रुपए पे पहुंच चुका है नेट प्रॉफिट, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी मैसिव डाउनफॉल देखने को मिला। तो मे बी कल शेयर के अंदर क्रैश हो सकता है, हो सकता है कि कल एकदम से गैप डाउन ओपनिंग हो उसके बाद और ज़्यादा गिर जाए, बट फिलहाल मैं आपको बोलूँगा ये कंपनी की शेयर के ऊपर आपका नज़र होना चाहिए, कल इसके अंदर क्रैश होने का 80% चांस है। नेक्स्ट हम बात करेंगे एक ऐसा न्यूज़ जो कि आज सुबह में आया था, सोर्स के अकॉर्डिंग आज की डेट में दोस्तों उसका कंफर्मेशन न्यूज़ आ चुका है, मतलब जो बाजार क्लोज हो जाने के बाद उसका कंफर्म न्यूज़ आ चुका है। तो आप देख सकते हो न्यूज़ का headline Mahindra and Mahindra confirms, ये देखिए कब का अपडेट है, शाम के वक्त का अपडेट है, साढ़े सात बजे के आसपास। Confirms buying 3.53% stake in RBL bank for 417 करोड़ रुपीस। तो बेसिकली ये सुबह में एक्चुअली जो सोर्स के थ्रू ये न्यूज़ आया था कि महिंद्रा एंड महिंद्रा जो ग्रुप है आरबीएल बैंक के अंदर कुछ परसेंट यहाँ पे स्टेक पिक करा है, जिस बात से आज हमने देखा आरबीएल बैंक की शेयर में भी काफ़ी बढ़िया तेज़ी के साथ क्लोजिंग देखने को मिला, ऑलमोस्ट सात आठ परसेंट के आसपास। और आज शाम को दोस्तों ये एकदम कंफर्म हो चुका है कि हाँ सच में महिंद्रा एंड महिंद्रा आज ऑलरेडी स्टेक पिक कर ले। मैं आपको थोड़ा आर्टिकल पढ़ के सुनाता हूँ। ये देखिए कि Mahindra and Mahindra said it had bought, what को ध्यान देना, शब्द को ध्यान देना कि ऑलरेडी खरीद चुका है साढ़े तीन परसेंट के ऊपर stake, three point five three percent stake लगभग 417 करोड़ रुपए के थ्रू। उसके साथ साथ ये भी मेंशन किया कि आगे हो सकता है कि लगभग 9.9% का स्टेक आगे भी इन्वेस्ट करने का प्लान है आरबीएल बैंक के अंदर। तो डेफिनेटली इसका इंपैक्ट आपको कल भी बाजार ओपन होने के साथ साथ देखने को मिल जाएगा। अब बात यह है कि most important event FOMC meeting, तो दोस्तों एफओएमसी मीटिंग आज आउटकम होगा और कितने बजे पे होगा मैं आपको बता के रखना चाहता हूँ। ये देखिए, ये वॉल स्ट्रीट जर्नल का ऑफिशियल वेबसाइट है, एकदम यहाँ पे क्लियर कट मेंशन किया। आज यूएस टाइम के अकॉर्डिंग दो दोपहर दो बजे पे आउट होगा और इंडियन जो स्टैंडर्ड टाइम आईएसटी के अकॉर्डिंग इंडियन रात के साढ़े ग्यारह बजे पे, आप ध्यान देना साढ़े ग्यारह बजे पे तो आपको मालूम पड़ेगा कितना रेपो रेट हाइक होगा। मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ पे ट्वेंटी फाइव बीपीएस फिर से हाइक होने का चांस है। बट उसके बाद उसके बाद जो यहाँ पे जो फेडरल रिजर्व की चेयरमैन है मिस्टर जेरोम पॉयल, उनके द्वारा जो यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस होगा ढाई बजे से शुरू होगा, साढ़े तीन बजे तक ऑलमोस्ट एक घंटे का चलता है। उसमें ही दोस्तों मेन गड़बड़ होता है। हर बार क्या होता है, हर किसी को मालूम होता है, मार्केट को तो मालूम ही होता ही है कि कितना बीपीएस हाइक होगा या नहीं होगा, पॉज होगा। बट उसके बाद जो कॉन्फ्रेंस में जो सारे ऐसे खुराफाती वाला स्टेटमेंट ये, ये जो पॉयल साहब होता है ये बोल देता है, उसके बाद ही मार्केट गिर जाता है बेसिकली, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, ध्यान से सुनना दोस्तों, अभी मैं जो चीज़ आपको मैं बता रहा हूँ थोड़ा ध्यान से सुनना। आज रात में जब यूएस मार्केट क्लोज हो जाएगा ये सारे न्यूज़ आ जाएगा पॉइंट बाय पॉइंट करके, एक छोटा सा वीडियो तीन चार मिनट का वीडियो होगा, उसमें मैं रिकॉर्ड कर लूँगा और कल सुबह के लिए वो प्रीमियम में दे दूंगा। आपको क्या करना है, बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है और कल सुबह उठ के छः बज के पैंतालीस मिनट एकदम सुबह का वीडियो एक बार देख लेना, ये प्रीमियम में डाल दूंगा। कभी भी आप देख सकते हो, सात बजे भी देख सकते हो, आठ बजे भी देख सकते हो। मार्केट ओपन होने से पहले एक बार बस देख लेना कि कौन कौन सी टॉपिक के ऊपर स्टेटमेंट दिया जेरोम पॉयल साहब ने, उसके साथ साथ यूएस मार्केट का क्या हाल है, हमारे Infosys, Wipro, ठीक है, वहाँ पे क्या चल रहा है एडीआर में और इंडियन मार्केट में कैसे इंपैक्ट आ सकता है, ये सारे अपडेट मैं आपको दे दूंगा। आज रात में रिकॉर्ड करके कल सुबह मैं प्रीमियम में दे दूंगा। फिलहाल अगर हम बात करें, देखिए Dow Jones इंडस्ट्रियल एवरेज में कुछ वॉलेटिलिटी हमें देखने को मिला, जो कि पहले से एक्सपेक्टेड भी था, क्योंकि ऑब्वियसली जब तक ना यहाँ पे एफओएमसी मीटिंग का आउटकम निकले, अब देखिए वहाँ पे टाइम हुआ है बारह बज के चौवन मिनट, मतलब ऑलमोस्ट एक बजने वाला है, तो लगभग एक घंटा बाद ये आउटकम निकलेगा, ठीक है। तो अभी तो फिलहाल एकदम मार्जिनल ट्रेड हो रहा है। नेक्स्ट अगर हम बात करें नैस्डैक, तो नैस्डैक का सिचुएशन थोड़ा ख़राब है, फिलहाल आधा परसेंट गिर चुका है, बाकी आधा बाकी। आप देखिए अगर यहाँ पे पॉजिटिव कुछ यहाँ पे स्टेटमेंट आ गया जेरोम पॉयल साहब की तरफ से तो उस केस में तेज़ी भी आ सकता है। विप्रो लिमिटेड एडीआर की बात करें, यहाँ पे तेज़ी में चल रहा है। और Infosys लिमिटेड की शेयर होल्डर के लिए अच्छी खबर है कि Infosys लिमिटेड की शेयर में तेज़ी देखने को मिला। भाई साहब कल हो सकता है Infosys लिमिटेड आज जहाँ पे बार बार स्ट्रगल कर रहा था तेरह सौ पचास के आसपास, कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि अगर इसी लेवल के आसपास क्लोजिंग दे दिया तो कल Infosys लिमिटेड की शेयर में सॉरी Infosys लिमिटेड के अंदर तेज़ी आ सकता है। और बाकी बात करें एच डी एफ सी बैंक तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो कुछ हद तक पॉजिटिव में ट्रेड करा है। बाकी बात करें यहाँ पे गिफ्ट निफ्टी का क्या हाल है तो गिफ्ट निफ्टी का पोजीशन काफ़ी अच्छा है। ऑलमोस्ट अभी अगर हम बात करें उन्नीस हज़ार नौ सौ चौवन पॉइंट पे ट्रेड करा है गिफ्ट निफ्टी, ठीक है। अब चलिए मैं आपके सामने रखता हूँ आज जो एफ एस डी एस का कारोबार देखने को मिला, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। फिलहाल आज की रेट पे एफ I S की बात करें या डी I S की बात करें, दोनों ही बड़े इन्वेस्टर्स द्वारा खरीदारी देखने को मिले इंडियन मार्केट के अंदर। तो एफ I S ने आज टोटल 922 करोड़ का शेयर परचेस किया, जहां पे डी I S ने 470 करोड़ का शेयर परचेस किया। ये दोस्तों एफ I S D S का कारोबार हो गया। अब चले मैं आपको सीधा सीधा टेक्निकल चार्ट पैटर्न को लेकर चलता हूँ, वहाँ पे जाके इस टॉपिक को और अच्छे से और डिटेल में समझते हैं। मैंने ओपन कर लिया निफ्टी फिफ्टी की लास्ट एक महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। दोस्तों आपको मैं कल क्या बोला था याद करके देखिए कि निफ्टी फिफ्टी के लिए अभी कोई बहुत बड़ा क्रैश या गिरावट या करेक्शन होने का चांस काफ़ी कम है। तो ये जो ब्लू कलर का लाइन यानी 20 डेज़ की ईएमए, इसके ऊपर ही इसको लास्ट टाइम भी सपोर्ट मिला, रिसेंट टाइम में भी सपोर्ट मिला। आज की रेट पे बात करें तो इसी लेवल के ऊपर हमें सपोर्ट मिलता हुआ नजर आया। तो देखिए इमीडिएट अगर हम बात करें निफ्टी फिफ्टी के लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल्स होगा यहाँ पे, ये ब्लू कलर का लाइन जिसका अप्रॉक्सीमेटली अगर हम बात करें नंबर निकल कर है कल के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल मैं बोल रहा हूँ ऑलमोस्ट यहाँ पे 19,720 पॉइंट पे। इनकेस अगर नीचे शुरू होता है मार्केट, वो तो डिपेंड करेगा आज रात में, जिस बेस मैं बार बार बोल रहा हूँ कल सुबह मैं जो प्रीमियम में वीडियो डालूंगा वो जरूर देखना मार्केट ओपन होने से पहले, ठीक है। तो ये जो लेवल्स है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। अगर इनकेस ये लेवल ब्रेक हो गया तो नेक्स्ट मैं आपको बोलूँगा 19,650 या 40 आप मैक्स टू मैक्स अभी पकड़ लीजिए। तो ये दो सपोर्ट लेवल है कल मार्केट के लिए, मतलब निफ्टी फिफ्टी के लिए। ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस, जहाँ पे आज भी हमें रेजिस्टेंस देखने को मिला, सॉरी यहाँ पे 18 लिख दिया, 19 होगा, nineteen thousand eight hundred and twenty के आसपास आज भी हमने देखा निफ्टी फिफ्टी इस लेवल पे बार बार रेजिस्टेंस मिला, तो कल सेम टू सेम इसी पर्टिकुलर लेवल पे रेजिस्टेंस मिल सकता है। बात यह कि बैंक निफ्टी आज काफ़ी बढ़िया लेवल पे क्लोजिंग दिया, सच में बहुत अच्छा लेवल पे, इवन पूरा स्टेबिलिटी के साथ ही क्लोजिंग दिया छियालीस हज़ार के ऊपर जोन पे। जो मैं आपको कल बोल रहा था कि बैंक निफ्टी को अगर ऊपर बढ़ना है तो पहले आपको छियालीस हज़ार के ऊपर जाके स्टेबल होना पड़ेगा। अगर स्टेबल हो गया तो बाद में तो तेज़ी आ जाएगा। जिस दिन तेज़ी आता है आपको तो मालूम है बैंक निफ्टी में 500 पॉइंट हज़ार पॉइंट निकल जाता है, बट पहले स्टेबल होना जरूरी है, क्योंकि बैंक निफ्टी लास्ट कुछ दिनों पे जब ये लेवल ब्रेक करके नीचे पहुंचा था कहीं ना कहीं यहाँ पे अनस्टेबल था और बार बार नीचे की तरफ मूवमेंट देखने को मिला। आज की डेट में फाइनली फिर से छियालीस हज़ार के ऊपर पहुंच चुका है, बट हाँ आज रात में जो भी अपडेट आएगा यूएस मार्केट से कहीं ना कहीं उसका भी एक इंपैक्ट देखने को जरूर मिलेगा। तो इमीडिएट अगर हम बात करें छियालीस हज़ार के ऊपर पहुँच गए तो कल छियालीस हज़ार के ऊपर भी एक अच्छा सपोर्ट है। बाकी ऊपर की तरफ बात करें तो अपना ऑल टाइम हाई है छियालीस हज़ार तीन सौ पॉइंट के आसपास। बाकी बीच में I think थोड़ा वॉलेटाइल भी हो सकता है क्योंकि कल बाजार में एक्सपायरी भी है। बाकी जो भी अपडेट आएगा मैं आपको शेयर कर दूंगा वीडियो के थ्रू। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।